क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है form a quadratic polynomial whose one of the zeroes is two plus under root five and sum of the zeroes is four. Question में हमसे बोला गया है कि हमें यहाँ पर एक quadratic polynomial find करना है जिसके दो zeroes में से एक zeroes हमें, एक ज़ीरो हमें यहाँ पर गिवन है two plus under root five और उस quadratic polynomial के जो सम ऑफ zeroes हैं यानी दो zeroes का जो सम है वो भी हमें दिया हुआ है फोर। इस बेस पे हमें quadratic polynomial find करना है। देखिए कभी भी अगर हमें कोई भी quadratic polynomial find करना हो तो उसके लिए हमें दो चीज़ें मालूम होनी चाहिए, एक तो सम ऑफ zeroes और एक प्रोडक्ट ऑफ zeroes. ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर सम ऑफ zeroes हमें यहाँ पर दे रखा है फोर, तो मैं यहाँ पर पहले लेट कर लेता हूँ, let the two zeroes zeroes are alpha and beta. मैंने इस quadratic polynomial के दो zeroes अल्फा और बीटा लेट कर लिए। ठीक है, अब अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो हमें सम ऑफ zeroes गिवन है, यानी कि अल्फ़ा प्लस बीटा हमें गिवन है जो कि कितना है फोर, इसे हम इक्वेशन फर्स्ट मान सकते हैं। दूसरा हमें एक ज़ीरो गिवन था जो कि कितना था two plus under root five था, तो जो एक ज़ीरो गिवन था इसमें से एक ज़ीरो अल्फ़ा और बीटा है, तो ये अल्फ़ा की वैल्यू हमें गिवन थी two plus under root five. अब हमें क्या करना पड़ेगा, बीटा हमें यहाँ से फाइंड करना पड़ेगा। जब बीटा हमारे पास आ जाएगा तो हम अल्फ़ा बीटा निकालेंगे, फिर अल्फ़ा प्लस बीटा हमारे पास है, अल्फ़ा बीटा वहाँ से आ जाएगा, फिर हम quadratic polynomial निकाल पाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाली जो वैल्यू है अल्फ़ा की ये इक्वेशन फर्स्ट में रखेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पर put it in equation first. तो यहाँ पर अल्फ़ा की जगह two plus under root five और plus beta is equal to में कितना आ जाएगा यहाँ पर फोर। अब बीटा की जब वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो फोर ये इधर आकर के माइनस टू और माइनस अंडर रूट फाइव, तो यहाँ से beta is equal to four में से टू माइनस हो जाएगा तो टू बचेगा माइनस अंडर रूट फाइव। अब यहाँ पर देखते हैं तो बीटा हमारे पास आ चुका है। अब हम यहाँ पर अल्फ़ा बीटा निकाल सकते हैं। तो अल्फ़ा बीटा जब हम निकालेंगे तो अल्फ़ा कितना था हमारे पास two plus under root five और अल्फ़ा बीटा कितना था two plus two minus under root five. ठीक है, तो दो ब्रैकेट हैं, इन दोनों की मल्टीप्लाई हो रही है। जब दो ब्रैकेट्स की मल्टीप्लाई होती है और दोनों ब्रैकेट बिल्कुल एक जैसे हों और बस प्लस और माइनस का फ़र्क हो तो वहाँ पर A square minus B square वाली आइडेंटिटी लग जाती है। पता है आपको A plus B into A minus B का फॉर्मूला क्या होता है, A square minus B square. तो यहाँ पे पहले वाला जो टर्म है उसका स्क्वायर और माइनस जो सेकंड वाला टर्म है उसका स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर और माइनस अंडर रूट फाइव का स्क्वायर कितना आ जाएगा फाइव। ठीक है, तो यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा, तो हमें अल्फ़ा बीटा मिला माइनस वन। अब हम क्या कर सकते हैं, quadratic polynomial निकाल सकते हैं क्योंकि हमारे पास अल्फ़ा बीटा भी है और हमारे पास अल्फ़ा प्लस बीटा भी है। तो इसलिए अब हम यहाँ पर x square, x square minus alpha plus beta into x और plus alpha beta equal to कितना आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो। ठीक है, अब एक्स स्क्वायर को तो आप ऐसे ही रखें, माइनस अल्फ़ा प्लस बीटा हमारे पास कितना है फोर और इंटू में एक्स और plus alpha beta कितना आया था? माइनस वन और इज इक्वल टू में ज़ीरो। तो x square minus four x, bracket से पहले प्लस का साइन, अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, तो यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा इक्वल टू में ज़ीरो। अब देखिए ये जो है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, जबकि हमें चाहिए quadratic polynomial. तो अब हमें quadratic polynomial कैसे मिलेगा? जब इक्वल टू के इधर ज़ीरो हो तो जो भी इधर बचता है, ठीक है, वही quadratic polynomial होता है। तो इसलिए quadratic polynomial, quadratic polynomial जो आ जाएगा वो आ जाएगा हमारे पास x square minus four x और माइनस वन, ये इसका आंसर आ जाएगा।